दिल्ली नोएडा समेत पूरे एनसीआर में गुरुवार देर रात मौसम का मिजाज बदल गया। कई इलाकों में धूल भरी आंधी चल रही है। आकाश में बादल छाए हुए। मौसम में बदलाव आने की वजह से लाखों लोगों को गर्मी से राहत मिली है। दिल्ली और नोएडा में तेज हवाएं चल रही। दिल्ली एनसीआर में अगले कुछ घंटों में हल्की बारिश हो सकती है। इससे पहले बुधवार देर रात को भी दिल्ली एनसीआर में बारिश हुई थी। इससे पहले मौसम विभाग ने पूर्वानुमान लगाया था कि राष्ट्रीय राजधानी में देर शाम हल्की फुल्की बारिश के साथ धूल भरी आंधी या गरज के साथ बूंदाबांदी होने के तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की भी संभावना है। आईएमडी के अनुसार नए पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण दिल्ली में मौसम बदलाव देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को आंशिक रूप से बादल छाए रहने, धूल भरी आंधी या फिर गरज के साथ हल्की बारिश होने तथा 20 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तेज हवाएं चलने का भी अनुमान जताया था। अधिकतम और न्यूनतम तापमान क्रमशः 43 और 29 डिग्री सेल्सियस के आसपास होने की संभावना है। बृहस्पतिवार देर रात भी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बारिश और धूल भरी आंधी चली, जिससे दिल्ली वासियों को भीषण गर्मी से राहत मिली। इससे पहले दिल्ली वासियों को बृहस्पतिवार को भी भीषण गर्मी से थोड़ी राहत मिली थी, जहां अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्सियस से गिरकर 41.2 डिग्री सेल्सियस पर आ गया, जो सामान्य से एक डिग्री अधिक है। बुधवार को अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री अधिक था। आईएमडी के बुलेटिन के अनुसार बुधवार को दिल्ली में न्यूनतम तापमान 26.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जो सामान्य से तीन डिग्री कम रहा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के प्राथमिक मौसम केंद्र सफदरजंग में अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि दिल्ली के अन्य मौसम केंद्रों में जैसे नजफगढ़ और नरेला में अधिकतम तापमान क्रमशः चवालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस और अड़तालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बुलेटिन में कहा गया कि आयानगर स्टेशन पर अधिकतम तापमान तैंतालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस, रिज के इलाके में चालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस और पालम में बयालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार नए पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण दिल्ली में मौसम बदलाव देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया था कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में देर शाम हल्की बारिश के साथ धूल भरी आंधी या गरज के साथ बूंदाबांदी होने की पूरी संभावना है और तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने की संभावना है। आईजीआई एयरपोर्ट के पास धूल भरी आंधी और तेज हवा चलने का दृश्य कैमरे में कैद हुआ। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली येलो अलर्ट पर भी थी। मौसम विभाग ने शुक्रवार सात जून को आंशिक रूप से बादल छाए रहने, धूल भरी आंधी या फिर गरज के साथ हल्की वर्षा होने के साथ साथ 25 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज हवाएं चलने का भी अनुमान जताया है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान क्रमशः 43 डिग्री और 29 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना जताई गई है। फिलहाल अभी शुक्रवार को राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के लोगों को थोड़ी राहत मिलने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि इसके बाद जिस तरीके से मौसम ने लगातार करवट बदली है। आपको बता दें कि लंबे समय से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के लोगों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ रहा था, जिसके नाते से बिजली कटौती जैसी समस्याओं का भी सामना किया था राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के लोगों ने। अब पूरे दिल्ली एनसीआर का मौसम एक बार फिर से सुहावना हो गया, जिसके नाते से लोगों ने राहत की सांस ली है। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।